वेलकम to Marvel Future Fight Hindi India. तो चलिए शुरू करते हैं। तो Black Dwarf के लिए बेस्ट फाइव टीम्स बताने वाला हूँ, तो जल्दी से बिना टाइम वेस्ट के जल्दी शुरू करते हैं। तो Black Dwarf को हराने के लिए, यानी कुल ऑब्सिडियन को हराने के लिए यहाँ पर मैं तुम जो टीम इस्तेमाल कर सकते हो, पहली जो टीम है वो मैं तुमको अंदर जाके दिखाता हूँ। पहली जो टीम है, पहली वाली टीम तुम ले सकते हो। पहली वाली टीम टीम जो है तुम ले सकते हो हल्क बस्टर की लीड, ठीक है। हल्क बस्टर का यूनिफॉर्म अगर नहीं लिया है तो ले लो और इसको टीयर टू कर लो। टीयर टू करने के बाद में आयरन मैन को भी, सबसे पहले आयरन मैन को कर लेना, ठीक है। आयरन मैन का होने के बाद हल्क बस्टर को ले लेना, और हल्क बस्टर लेने के बाद में बाकी का लीडरशिप वगैरह आयरन मैन को अच्छी प्रोवाइड कर देता है। और एक सपोर्ट कैरेक्टर लेना है। सपोर्ट कैरेक्टर में साइक्लॉप ले सकते हो। साइक्लॉप को अगर इनसाइट सिटी पे इनसाइट मिलता है तो साइक्लॉप को दे सकते हो। साइक्लॉप के जगह पे कोल्सन को चाहो तो इस्तेमाल कर सकते हो। कोल्सन यहाँ पर थोड़ा सा सुपर विलन फैक्शन प्रोवाइड कर देता है, plus critical rate twenty percent extra दे देता है, एंड बाकी के चीज़ें भी स्किल कूलडाउन ड्यूरेशन वगैरह बढ़ा के दे देता है, जिस वजह से स्किल जल्दी ओपन हो सकती है वहाँ पर मैं कैरेक्टर्स की। तो ये स्किल कूलडाउन वाला जो है वो सिर्फ फिल कोल्सन पे वर्क करेगा, बाकी अदर कैरेक्टर पे नहीं है, ठीक है। हीरो टाइप के कैरेक्टर्स के लिए थोड़ा सा यहाँ पर मैं स्किल कूलडाउन टेन सेकंड्स दिया हुआ है, तो यहाँ पर मैं थोड़ा बहुत अच्छा फ़ायदा उठा सकते हो इस टीम के साथ। और ये टीम कुल ऑब्सिडियन को अच्छे से धोबी घाट की तरफ पटक के धो सकती है। लगभग 30 सेकंड के अंदर मैं क्लियर कर दिया है। थोड़ा सा मैं टीयर थ्री स्किल जल्दी यूज़ करता तो और जल्दी कर लेता, लेकिन मेरे को टीयर टू के साथ में इसको स्टेज क्लियर करके देख सकते हो तुम, level one, level two, level three. Tier two है तो टीयर टू के साथ में भी क्लियर कर सकते हो। टीयर थ्री हो जाएगा तो फिर तो और अच्छी बात है, और जल्दी क्लियर होगा। तो आयरन मैन की टीम में फर्स्ट आयरन मैन की टीम ले सकते हो, उसके बाद मैं सेकंड टीम बताऊंगा। तो फर्स्ट टीम में यहाँ पर आयरन मैन के साथ में अगर तुमको लीडरशिप कैरेक्टर रखना है तो हल्क बस्टर के लीडरशिप का इस्तेमाल कर सकते हो।
सेकंड वाली टीम है, सेकंड टीम मैं रिकमेंड करूँगा एशियंट वन के साथ में डॉक्टर स्ट्रेंज। एशियंट वन की लीडरशिप है ब्लास्ट टाइप के कैरेक्टर्स के लिए 45% इंक्रीज एनर्जी अटैक, ठीक है। तो एशियंट वन का अगर पुराना वाला यूनिफॉर्म तुम्हारे पास में है गोल्ड वाला, तो उसके साथ में डॉक्टर स्ट्रेंज को लेके जाकर एंड सपोर्ट टीम में वोंग को रख के आराम से स्टेज क्लियर कर सकते हो। तो इसने भी लगभग सेम टाइम लिया है जितना टाइम आयरन मैन ने लिया। थोड़ा आयरन मैन थोड़ा कम टाइम ले सकता था अगर मैं टीयर थ्री स्किल टाइम पे यूज़ करता तो। तो डॉक्टर स्ट्रेंज को तुम लोग सी टी पी एनर्जी के साथ में, सी टी पी डिस्ट्रक्शन के साथ में इजीली इस्तेमाल कर सकते हो वर्ल्ड बॉस अल्टीमेट में, ठीक है। प्लस अगर वर्ल्ड बॉस लेजेंड भी खेलना चाहते हो डॉक्टर स्ट्रेंज के साथ में तो वर्ल्ड बॉस लेजेंड भी क्लियर करके दे देगा, लेकिन थोड़ी सी दिक्कत जाएगी कि सी टी पी रेज चाहिए तब जाके थोड़ा सा अच्छा परफॉर्मेंस मिलेगा, और सी टी पी रेज अगर नहीं है तो डिस्ट्रक्शन या एनर्जी लगा के काम चल सकता है। और अगर वो सी टी पी नहीं है तो कलेक्ट करो, और तब तक बाकी जो कैरेक्टर्स है जो इस टीम में मैं रिकमेंड करने वाला हूँ वो टीम के साथ में तुम प्ले कर सकते हो, जैसे आयरन मैन, आयरन मैन ऑब्लिस के साथ में अच्छा वर्क करता है। थर्ड वाली जो टीम है, थर्ड में यहाँ पर डेडपुल रिकमेंड कर रहा हूँ मैं। डेडपुल यहाँ पर मैं ये स्टेज कुल ऑब्सिडियन का स्टेज क्लियर कर सकता है। झूठ लग रहा है तो मेरे कुछ पुराने वीडियोस देख लेना जिसमें मैंने डेडपुल वर्सेस कुल ऑब्सिडियन किया हुआ है, सर्च मारोगे तो यूट्यूब पर मिलेगा डेडपुल वर्सेस कुल ऑब्सिडियन या Black Dwarf. तो यहाँ पर मैं तुम उसकी फाइट देख लेना, वो यहाँ पर मैं स्टेजेस क्लियर करके दिखा देगा। उसके बाद में जो चौथी टीम है, चौथी टीम में तुम यहाँ पर मैं ले सकते हो निक फ्यूरी। अगर तुम्हारे पास में निक फ्यूरी है तो निक फ्यूरी ले सकते हो, अगर निक फ्यूरी नहीं है तो निक फ्यूरी की जगह पे यहाँ पर तुम लोग ले सकते हो ब्लास्ट टाइप के कैरेक्टर्स में से जो अपना आता है, साइक्लोप आता है, स्टार लॉर्ड आता है, स्टार लॉर्ड इस्तेमाल कर सकते हो। स्टार लॉर्ड एक काफ़ी अच्छा कैरेक्टर है लीडरशिप प्रोवाइड करने के लिए, खाली नल्ला है वो, नाम का नल्ला और गेम में भी नल्ला। तो उसके साथ में तुम बाकी कैरेक्टर यहाँ पर सपोर्ट कैरेक्टर यूज़ कर सकते हो। सपोर्ट कैरेक्टर में तुम यहाँ पर मैं इस अपने अपने कंडीशन के हिसाब से यूज़ कर सकते हो। अगर तुम्हारे पास में टीयर टू कैरेक्टर है वर्ल्ड बॉस अल्टीमेट में तो टीयर टू कैरेक्टर इस्तेमाल कर सकते हो सपोर्ट में। अगर टीयर थ्री है, अवेकन है तो वो इस्तेमाल कर सकते हो। कौन सा कैरेक्टर कौन से टीम के साथ ले रहे हो वो तुम्हारे ऊपर है। यहाँ पर मैं शेरोन के साथ में फिल कोल्सन को रिकमेंड करूँगा।
और ये स्टेजेस इजीली क्लियर कर देगी। थोड़ा सा वहाँ पर मैं हीलिंग का या एचपी का प्रॉब्लम जाएगा तो वहाँ पर मैं वेनम नाम का जो कैरेक्टर है वेनम, उसको सेट करना पड़ेगा शेरोन के हीलिंग के लिए, क्योंकि शेरोन का जो डिफेंस है वो काफ़ी कम है, शेरोन जल्दी हार जाती है स्टेजेस में। तो उस चीज़ को थोड़ा ध्यान में रखते हुए वेनम रिकमेंड है लेके जाना। और अगर tier two bonus tier two character में चाहिए वहाँ पर हाई टीम सपोर्ट में अलायंस में, तो अलायंस में एशियंट वन का भी सपोर्ट ले सकते हो। एशियंट वन थोड़ा डिबफ प्रोवाइड कर देती है, तो वहाँ पर मैं उस वजह से वहाँ पर मैं स्टेजेस में कोई दिक्कत तुमको जाएगी नहीं खेलने के लिए। ये मैं एशियंट वन का कैरेक्टर दिखा देता हूँ। यहाँ पर मैं कुछ इस तरीके से सेट करते हो तो एशियंट वन तुमको स्किल नंबर थ्री के थ्रू स्किल नंबर थ्री के थ्रू यहाँ पर मैं डिबफ प्रोवाइड कर देगी। ये जो स्किल नंबर थ्री यहाँ पर दिख रहा है तुमको, देखो यहाँ पर मैं ये देखो ये डिबफ प्रोवाइड कर देती है, ठीक है। इससे जो बाकी के बफ्स है वो रिमूव हो जाते हैं कुछ सेकंड्स के लिए, तो वो उसके हेल्प के वजह से शेरॉन का जो हीलिंग है, शेरॉन का जो ड्यूरेबिलिटी है, थोड़े समय के लिए तुमको एक शील्ड प्रोवाइड हो जाएगी कि तुम्हारे पास बफ काम नहीं करेगा। तो थोड़ा सा वो स्टर्न और बाइंड होने से वहाँ पर स्टेजेस में शेरॉन बच जाएगी। तो शेरॉन का अगर इस्तेमाल करना चाहते हो तो ये टीम ले लेके ज़रूर जाना। और अगर थैनोस नहीं है तो थैनोस की जगह पे बाकी और कैरेक्टर है सुपर विलन फैक्शन वाले, वो लगा सकते हो टीम में, ताकि तुम्हारा डैमेज अच्छा जाए और स्टेज जल्दी क्लियर हो। यहाँ पर मैं पांचवी टीम जो है, पांचवी टीम में तुम इस्तेमाल कर सकते हो हेला को। हेला को यहाँ पर मैं लीडरशिप कैरेक्टर के तौर पे इस्तेमाल कर सकते हो, जो कि एनर्जी अटैक प्रोवाइड कर देती है, ठीक है, सभी टाइप के कैरेक्टर्स के लिए। तो हेला के लीडरशिप के साथ में यहाँ पर मैं ह्यूमन टॉर्च रख सकते हो। अगर तुम्हारे पास में ज़्यादा लीडरशिप कैरेक्टर नहीं है तो हेला का इस्तेमाल कर सकते हो। हेला को इस्तेमाल करने में कोई दिक्कत नहीं है लीडरशिप कैरेक्टर के तौर पर। और हेला के साथ में तुम लोग यहाँ पर मैं ह्यूमन टॉर्च को इस्तेमाल कर सकते हो। ह्यूमन टॉर्च Black Dwarf का जो कुल ऑब्सिडियन का जो स्टेजेस है वो क्लियर करके दे देगा, लेकिन थोड़ी बहुत दिक्कत जा सकती है, तो थोड़ा सा तुमको देख देख के खेलना पड़ेगा, क्योंकि कुल ऑब्सिडियन जो मारने में एक डैमेज देता है वो कैरेक्टर ख़त्म करने के लिए काफ़ी होता है। तो थोड़ा सा एक सपोर्ट टीम लेके जाना पड़ेगा, एक अच्छी सी टीम ले लेना जिसके अंदर में शूरी हो या टास्क मास्टर हो या ऐसा कोई सपोर्ट कैरेक्टर हो, तो वो सपोर्ट कैरेक्टर तुम लेके जा सकते हो। और यहाँ पर अगर तुम्हारे पास वाइट फॉक्स है तो वाइट फॉक्स लेके जा सकते हो, या कोई अदर कैरेक्टर है सपोर्ट कैरेक्टर तो वो तुम यहाँ पर मैं ह्यूमन टॉर्च के साथ में लेके जा सकते हो। हेला की लीड लगाई है तो वाइट फॉक्स काम कर लेगी, कोई दिक्कत नहीं है। और यहाँ पर ह्यूमन टॉर्च के बाद में सु, सुपर विलन फैक्शन होगा चार परसेंट का, जो कि उसको बाय डिफ़ॉल्ट दिया होगा, तो उसके वजह से वाइट फॉक्स का जो सुपर विलन फैक्शन है सिक्सटी परसेंट का, वो यहाँ पर उसको मिल जाएगा। यहाँ पे दिख तो नहीं रहा है लेकिन होगा।
तो यहाँ पे पांचवी टीम जो है ह्यूमन टॉर्च को लेके जा सकते हो। अब ह्यूमन टॉर्च के जगह पे अगर तुम्हारे पास में कोई अदर कैरेक्टर है लाइक अ केबल या कोई और ब्लास्ट टाइप का कोई और अदर कैरेक्टर, तो वो अदर कैरेक्टर यहाँ पर यूज़ कर सकते हो स्टेजेस को क्लियर करने के लिए। मेरे को थोड़ा सा ह्यूमन टॉर्च में थोड़ा दम लगा था, कुछ टाइम से ह्यूमन टॉर्च काफ़ी अच्छा कैरेक्टर था, तो उसको यहाँ पर मैं यूज़ करने के लिए कोई दिक्कत नहीं है। इसके अलावा बाकी कोई ऐसे खास कैरेक्टर बचे नहीं है जो कुल ऑब्सिडियन के स्टेजेस को क्लियर कर पाए। इसके अलावा तो कोई दिख नहीं रहा मेरे को, तो ह्यूमन टॉर्च को इस्तेमाल कर सकते हो ब्लास्ट कैटेगरी में, ठीक है। तो ये इतने कैरेक्टर हैं जिनको तुम इस्तेमाल कर सकते हो यहाँ पर मैं कुल ऑब्सिडियन के स्टेजेस के अंदर। और कुल ऑब्सिडियन का स्टेजेस क्लियर करने के लिए मैक्सिमम जो कैरेक्टर्स है उनके उनके पास में एनर्जी अटैक होना चाहिए। एनर्जी अटैक और एनर्जी अटैक करने वाले कैरेक्टर ये स्टेज को थोड़ा जल्दी क्लियर कर सकते हैं, थोड़ा जल्दी। तो इसलिए यहाँ पर मैं एनर्जी अटैक करने वाले कैरेक्टर्स सबसे ज़्यादा यूज़ करना है और एनर्जी अटैक करने वाले कैरेक्टर को यहाँ पर ज़्यादा इफेक्टिव माना गया है, इसलिए यहाँ पर एनर्जी अटैक करने वाले कैरेक्टर्स को मैंने ज़्यादा रिकमेंड किया है। जैसे example Iron Man, Doctor Strange, Deadpool यहाँ पर फिजिकल अटैक करती है, तो डेडपुल की जगह पर अगर तुम कोई और कैरेक्टर इस्तेमाल करना चाहते हो तो डेडपुल की जगह पे कोई और इस्तेमाल कर सकते हो, लेकिन डेडपुल क्लियर कर देती है, इसलिए उसको मैंने रिकमेंड किया, जो कि काफ़ी पुराने टाइम से चल रही है, दो तीन साल। तो डेडपुल काफ़ी अच्छी कैरेक्टर है उस मामले में। उसके बाद में शेरॉन भी ब्लास्ट टाइप की कैरेक्टर है, फिजिकल अटैक करती है लेकिन सॉरी एनर्जी अटैक करती है, लेकिन उसका डैमेज जो है फिजिकल है, तो थोड़ा बहुत उसको थोड़ा लड़ने में दिक्कत जाती है। मैंने तो अभी समझा दिया कौन सी टीम लेना है, उसके साथ में टीम ले सकते हो। और ह्यूमन टॉर्च का कैरेक्टर जो कि ब्लास्ट टाइप का कैरेक्टर है एंड फायर डैमेज करता है, एनर्जी अटैक करता है, तो वहाँ पर मैं वो काम आएगा। तो इसके ज़रिए भी स्टेजेस क्लियर कर सकते हो। और इसके अलावा बाकी कैरेक्टर है तुम्हारे पास में तो बहुत बढ़िया, तो वो लेके जाओ। तो इस तरीके से Black Dwarf का स्टेज क्लियर हो सकता है, ठीक है। तो लाइक करो, शेयर करो, सब्सक्राइब करो। बाकी की वर्ल्ड बॉस अल्टीमेट की टीम बना दी है, कौन से टीम से लेके जाना चाहिए, कौन से सपोर्ट कैरेक्टर लगेंगे, कौन कौन से लीडरशिप कैरेक्टर लगेंगे, उसके ऊपर वीडियो बना दी है, वो देख लो। लीडरशिप कैरेक्टर, सपोर्ट कैरेक्टर के ऊपर वीडियो बना दी है, वो सर्च मार के देख सकते हो। यूट्यूब पर सर्च मारो top best support character MarvelFutureFight MFF Hindi India, तुमको मिल जाएगा। उसके बाद में top best leadership character MFF Hindi India, तुमको लीडरशिप कैरेक्टर की वीडियो मिल जाएगी और सपोर्ट टीम की कैरेक्टर की वीडियो मिल जाएगी। सपोर्ट टीम के कैरेक्टर्स में जितने भी सपोर्ट टाइप के कैरेक्टर जो सपोर्ट दे देते हैं उन कैरेक्टर की लिस्ट वहाँ पे बना के दी हुई है, तो वो चाहो तो जाके देख सकते हो, ठीक है। और किसी को कुछ डाउट होगा तो नीचे कमेंट सेक्शन में बता देना। एंड इस स्टेजेस में तुम लोग फाइव अलायंस में अलायंस में तुम लोग इस्तेमाल कर सकते हो वांडा को, वांडा के साथ में एशियंट वन को, वेनम को, कैप्टन को। कैप्टन का अगर पुराना वाला यूनिफॉर्म अगर ऑलरेडी तुम्हारे पास में होगा, मैं न्यू प्लेयर की बात नहीं कर रहा हूँ, जिनके पास में पहले से है तो वो यहाँ पर यूज़ कर सकते हैं। और जिनके पास में अभी लेटेस्ट वाले यूनिफॉर्म्स है, लेटेस्ट वाले, वो यहाँ पर मैं थोड़ा सा देख के सुपर विलन फैक्शन को देख के इस्तेमाल करें।